जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका DriveSpark में। मैं हूं प्रोमीत घोष और आज हम आए हैं दिल्ली बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट पे और यहाँ पे सुजुकी ने लॉन्च किए हैं दो मोटरसाइकिल्स। तो ये है जिक्सर एसएफ और जिक्सर एसएफ 250 मोटरसाइकिल्स हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे। तो आइए बात करते हैं जिक्सर एसएफ के बारे में, जो कि 155 सीसी वाला जो इनका मोटरसाइकिल है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये है जिक्सर एसएफ, ये एक 155 सीसी मोटरसाइकिल है और ये पुराने जिक्सर से इंस्पायर्ड है। इसका शासी वगैरह सब वही है। इसको बाहरी एक अच्छा लुक दिया गया है, बहुत ही अच्छा लुक, जैसे कि आप देख सकते हैं ओवरऑल लुक बाइक का चेंज किया गया है। अब बाइक में जो चीज़ें नहीं मिलती हैं वो है, इसको सबसे पहले आप नोटिस करेंगे इसको मिलते हैं क्लिप ऑन हैंडल बार्स। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो एलईडी हेडलाइट है ये काफ़ी ब्राइट है और इसका थ्रो काफ़ी अच्छा है। दिन के वक्त भी हम लोगों को इसका थ्रो दिख रहा था कहीं कहीं पे, तो काफ़ी अच्छा है, रात के वक्त और भी अच्छा होगा। और आपको मिलते हैं यहाँ पे ये स्प्लिट सीट, तो ये स्प्लिट सीट काफ़ी अच्छे है, सीट काफ़ी कंफर्टेबल है, काफ़ी कुशनी है और पिलियन सीट थोड़ी सी छोटी है, बट ओवरऑल बाइक का डिज़ाइन बहुत ही अच्छा है। इसका इंजन के बारे में बात करें दोस्तों तो इसका इंजन 155 सीसी का है जो कि 14 बीएचपी निकालता है। अब इंजन का पावर थोड़ा सा कम किया गया है, अब 14 बीएचपी पावर है और 14 एनएम ऑफ टॉर्क निकालती है ये बाइक। इसका फ्यूल टैंक सेम है वैसे का वैसे ही 12 लीटर का फ्यूल टैंक है जो पुराने जिक्सर में था। तो इसका आप देख सकते हैं ये जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है ये भी फुल्ली डिजिटल है। आपको एक बार चालू करके दिखाएंगे तो ये देखिए इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर फुल्ली डिजिटल है। इसमें वाइट बैकलाइट है, इसको रीडिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। रात को दिन में आप कभी भी इसको आराम से रीड कर सकते हैं। इसमें आपको ट्रिप मीटर्स, टाइम, ये ऊपर आपको रेव रेंज मिल जाएगा यहाँ पे ये, और ये फ्यूल टैंक और यहाँ पे स्पीड और गियर पोजिशनिंग इंडिकेटर भी मिल जाता है। यहाँ से आप चीज़ें सेट कर सकते हैं और यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक, जब आप गियर शिफ्ट करना चाहते हैं और आप रेड लाइन कर रहे हैं तो जब आप रेड लाइन करेंगे तो यहाँ पे ये वाइट लाइट जल जाएगी, इसका मतलब आपको गियर शिफ्ट करना होगा। आइए इस बाइक को स्टार्ट करते हैं और आपको सुनाते हैं कि ये बाइक कैसे साउंड करती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो वाइट लाइट है, ये जब मैं रेड लाइन हिट कर रहा हूँ, जब ये 10,000 हिट करेगा तो ये वाइट लाइट जल जाएगी। इसका मतलब कि आपको गियर शिफ्ट करना है। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है इसमें। और अब देखिए यहाँ पे साइड पैनल्स जो हैं काफ़ी शार्प है और साइड के पैनल्स भी काफ़ी नए दिए गए हैं यहाँ पे। काफ़ी अच्छी लुकिंग बाइक है दोस्तों। ये दो कलर में अभी अवेलेबल है, एक है ब्लैक और एक है सिल्वर, और ग्लॉस फिनिश में दोनों हैं। जो 250 है दोस्तों वो 250 भी दो कलर में अवेलेबल है, बट वो दोनों कलर मैट है, हम उसके बारे में बाद में आपको बताएंगे। ये बाइक दोस्तों प्राइस करी गई है 1.09 लाख एक्स शोरूम दिल्ली। थोड़ा सा एक्सपेंसिव है इसके कॉम्पिटिटर्स के हिसाब से, बट ओवरऑल जो पैकेज इन्होंने दिया है सुजुकी ने काफ़ी अच्छा है। और हम लोगों ने ये बाइक यहाँ पे चलाया है बीआईसी में और ये बाइक काफ़ी अच्छी है। ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें तो कुछ समझ में आया नहीं है, बट ट्रैक स्पेक अगर आप बात करें, आप ट्रैक पे चलाना चाहेंगे तो ये ट्रैक के लिए बाइक काफ़ी परफेक्ट है। टायर्स के ग्रिप लेवल काफ़ी अच्छे हैं, इसको एक सिंगल चैनल एबीएस दिया गया है, बाइब्रे ब्रेक्स है, डिस्क ब्रेक आगे पीछे अवेलेबल है। तो ओवरऑल दोस्तों अगर आप बाइक देखें तो काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आप अगर पीछे यहाँ पे नोटिस करेंगे तो पीछे यहाँ पे इसको एक एलईडी टेल लाइट मिलता है जो कि बहुत ही अच्छा लुकिंग है। इसका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी ब्राइट है। और इसको एक मड गार्ड मिलता है यहाँ पे, इसका मड गार्ड यहाँ पे ख़त्म हो जाता है, ये नंबर प्लेट के लिए जगह है। और यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये है मड गार्ड सेपरेटली लगा हुआ है। सारी गार्ड मिलता है आपको क्योंकि वो इंडियन नॉर्म्स को मीट करना पड़ता है। इसका एग्जॉस्ट सेम का सेम है, वैसे का वैसा ही है। इसमें क्रोम टिप मिलती है आपको एग्जॉस्ट में, तो एग्जॉस्ट पुराने बाइक जैसा ही है। इसमें सस्पेंशन में थोड़े चेंजेस किए गए हैं, सस्पेंशन को थोड़ा सा स्टिफ किया गया है। इसमें पीछे आपको एक मोनोशॉक मिलेगा जो कि रेड कलर स्प्रिंग में अवेलेबल है, जो कि अच्छा लगता है। और यहाँ पे अगर आप देखें तो ये फ्रंट, इसमें सिंगल चैनल एबीएस अवेलेबल है। ओवरऑल जैसे कि मैं बता रहा था, बाइक के लुक्स काफ़ी अच्छे हैं और पहले से काफ़ी अच्छी लुकिंग हो चुकी है बाइक। हम लोगों ने ये बाइक यहाँ पे चलाया है कुछ लैप्स बीआईसी में। तो ओवरऑल दोस्तों ये थी जिक्सर एसएफ, काफ़ी अच्छी लुकिंग है। 1.09 लाख एक्स शोरूम में प्राइस करी गई है। तब तक के लिए मैं प्रवीत साइन आउट करता हूँ, मिलता हूँ अगली बार।